गुड इवनिंग एवरीवन, आप सभी लोगों का Kalyani IAS Academy के इस प्लेटफॉर्म पर बहुत बहुत स्वागत है। चलिए ध्यान दीजिए, algebra हमारा टॉपिक है, बीजगणित हमारा टॉपिक है और टाइप फर्स्ट हमने इनिशिएट किया है अभी तक, टाइप फर्स्ट है ना। अब टाइप फर्स्ट में यदि हम देखें, ठीक है, तो टाइप फर्स्ट में कई सारे क्वेश्चंस मैंने सीक्वेंस वाइज आपको करवाए हैं अभी तक, क्लियर। अब टाइप फर्स्ट में ही एक स्पेशल टाइप ऑफ क्वेश्चन के जरिए एक स्पेशल लर्निंग हम लेने वाले हैं, तो ध्यान देना है ना। क्वेश्चन में लेता हूं, उस क्वेश्चन के जरिए आज की क्लास का पर्पस क्या है हमारा, कौन से क्वेश्चन में आपको बताता हूं, क्लियर। टू थ्री फोर, ये फोर्थ क्वेश्चन, इस क्वेश्चन से हम इनिशिएट करेंगे। तो ध्यान दीजिए करना क्या है ना, इसमें निकालना रिमाइंडर है। जब, एक मिनट, हाँ एक मिनट रुको, हम्म, ध्यान दीजिएगा सभी लोग, है ना, ठीक है। जब एट एक्स की power four plus fourteen x cube minus two x square plus seven x minus eight को four x square plus three x minus two से विभाजित किया जाता है तो प्राप्त शेषफल है, ठीक है। मतलब इसमें इससे डिवाइड देना है, तो जिसमें डिवाइड देना है वो भाज्य हुआ, डिविडेंड, दिस इज भाज्य मतलब कि डिविडेंड, क्लियर। और ये है भाजक मतलब कि डिवाइजर, क्लियर, ठीक है, भाजक है ना। अब इसमें इससे डिवाइड देना है, ठीक है, तो चलिए देते हैं डिवाइड। एट एक्स की power four plus fourteen x cube, ध्यान देना सभी लोग, है ना, यहां से क्या सीखने वाले हैं। एक्चुअली स्कूल में सेवन्थ क्लास में ये आती है, आता है डिवाइड देना, है ना, स्कूल में सेवन्थ क्लास में आपने इसको फेस किया होगा, लेकिन हम ध्यान नहीं दिए ना, इसलिए पढ़ना पड़ता है आज। चलो किससे डिवाइड देना है इसमें, four x square plus three x minus two से, इससे डिवाइड देना है, है ना, ठीक है। डिवाइड देने पर शेषफल क्या आता है वो बताना है। अब आप बोलोगे सर रिमाइंडर का तो आपने शॉर्टकट अप्रोच बताया था, शॉर्ट मेथड बताया था। देखो रिमाइंडर का मैंने आपको शॉर्ट मेथड जरूर बताया था, लेकिन मैं एक बात आपको बताऊं, वो कब चलता है, उसमें हम क्या करते हैं, पहला स्टेप क्या होता है, भाजक को जीरो के बराबर रखते हैं। भाजक क्या है हमारा, four x square plus three x minus two, इसको किसके बराबर रखते हैं, जीरो के बराबर। लेकिन यहां से एक्स के दो वैल्यूज आएंगे। ये मेथड जो है ना, फिर हम क्या करते हैं, भाज्य रखते हैं, उसमें जो एक्स का वैल्यू आता है वो रखते हैं, तो शेषफल बन जाता है। लेकिन वो तब काम करेगा जब यहां पर x की वैल्यू सिंगल आए। जैसे यहां पर x माइनस थ्री बराबर जीरो होता तो x बराबर थ्री आ जाता, मतलब लीनियर इक्वेशन हो, मतलब x की पावर वन वाला रिलेशन होना चाहिए, ऐसा x की कोई पावर नहीं होनी चाहिए, नॉर्मली वन पावर होनी चाहिए। X की पावर टू वाले रिलेशन में ये मेथड काम नहीं करेगी, क्वाड्रेटिक इक्वेशन में द्विघात समीकरण वाले रिलेशन में ये मेथड काम नहीं करेगी। ये मेथड केवल तब काम करेगी जब x की पावर क्या हो, वन। क्लियर? तो अब हमें क्या सीखना है यहां से, ध्यान दो, नेचुरली डिवाइड कैसे देते हैं ये हमें यहां से सीखना है, ध्यान दीजिएगा सभी लोग, है ना, ठीक है। चलिए देखिए, four x square plus three x minus two से इसमें डिवाइड आपको देना है। क्लियर? तो सबसे पहले क्या है ना, दिस इज आवर टारगेट, ये हमारा टारगेट है, ठीक है। अब मुझे ये बताओ, फोर एक्स स्क्वायर में क्या मल्टीप्लाई करें कि एट एक्स की पावर फोर बन जाए, समझना बात को, है ना। फोर एक्स स्क्वायर में क्या मल्टीप्लाई करें कि एट एक्स की पावर फोर बन जाए, तो एक एक करके पहले आठ बनाते हैं। तो चार में क्या मल्टीप्लाई करें कि आठ आ जाए, दो का, फोर टू जा एट। अब एक्स की पावर फोर बनाना है तो x की पावर टू तो है, x की पावर टू और लगा दे क्या, क्लियर? तो x square into x की एक्स स्क्वायर, एक्स की पावर फोर भी बना और फोर टू जा एट। तो समझ में आया, ये भागफल बनना चालू हो गया हमारा क्वेश्चन, भागफल। क्लियर? ऐसा नंबर यहां पर लिखना होता है जिसमें इसका मल्टीप्लाई करने पर यह पहला टर्म, पहला पद टारगेट अचीव होना चाहिए। क्लियर है ना, ठीक है। तो फोर टू जा eight, x square into x square, x की पावर फोर। क्लियर? तो मिल गया हमें। अब जैसे ही पहला टर्म मिला, अब क्या करना होता है ना, इसका मल्टीप्लाई इन तीनों में करना होता है, इन तीनों में। तो टू एक्स स्क्वायर का मल्टीप्लाई जब इसमें करेंगे तो क्या आएगा, एट एक्स की पावर फोर आएगा। टू एक्स स्क्वायर का मल्टीप्लाई थ्री एक्स में करेंगे तो कितना आएगा, सिक्स एक्स क्यूब आएगा। Two x square into three x, six x cube आएगा। माइनस टू एक्स स्क्वायर का मल्टीप्लाई इसमें करेंगे तो माइनस फोर एक्स स्क्वायर आएगा। क्लियर? इतनी बात ठीक है। टू का मल्टीप्लाई इसमें करेंगे तो टू टू ज़ा four, minus four x square आएगा। क्लियर है इतनी बात सभी को, है ना, ठीक है। जो भी पहले देखो टू एक्स स्क्वायर कैसे बनाया, पहले इसको टारगेट को अचीव करने के पर्पज से क्या लिखना है, फिर उसका मल्टीप्लाई तीनों में होता है और यहां पर लिखना है। क्लियर? अब क्या करना है, साइन अपोजिट, प्लस है तो माइनस, प्लस है तो माइनस, माइनस है तो प्लस। चलो अब देखो एट एक्स की पावर फोर, एट एक्स की power four cancel, plus fourteen minus छह, अब sign minus, plus fourteen minus छह, प्लस का एट एक्स क्यूब आएगा क्या, minus two x square plus four x square, plus का टू एक्स स्क्वायर आएगा क्या। क्लियर इतनी बात? और वो ये कॉपी कर लो नीचे आप ऐसा का वैसा, plus seven x minus eight. चलो वही गेम खेलेंगे फिर से। अब हमारा टारगेट कौन है, एट एक्स क्यूब।
तो फोर एक्स स्क्वायर में ऐसा मल्टीप्लाई करो, अब दूसरा टर्म भागफल का दूसरा पद तैयार होगा, अब क्वोशेंट का सेकंड टर्म। तो फोर एक्स स्क्वायर में ऐसा मल्टीप्लाई करो एट एक्स क्यूब आए, तो पहले तो एट को टारगेट कर ले, चलो क्या मल्टीप्लाई करें इसमें, है ना, ठीक है। तो फोर टू ज़ा एट, तो पहले तो एट बना लो, फोर टू ज़ा एट। फिर एक्स स्क्वायर में क्या मल्टीप्लाई करें कि एक्स क्यूब आए, एक्स का एक्स स्क्वायर इंटू एक्स आएगा एक्स क्यूब, क्लियर, प्लस, है ना, ठीक है। तो चलो अब टू एक्स का मल्टीप्लाई इन तीनों में, टू एक्स का मल्टीप्लाई इसमें करेंगे तो एट एक्स क्यूब आएगा, टू एक्स का मल्टीप्लाई इसमें करेंगे तो सिक्स एक्स स्क्वायर आएगा, और टू एक्स का मल्टीप्लाई इसमें करेंगे तो माइनस फोर एक्स आएगा, क्लियर। तो प्लस का माइनस, प्लस का माइनस, माइनस का प्लस, क्लियर, ठीक है। हाँ, plus two minus six, minus का four x square, plus seven plus four, plus का इलेवन एक्स, माइनस का एट, क्लियर। चलो अब माइनस फोर एक्स स्क्वायर बनाना है, अब टारगेट हमारा है minus four x square, clear, ये हमारा अब टारगेट है, क्लियर, ठीक है। अब देखो हम सर कहां तक करते रहेंगे इसे, जहां तक ये खत्म ना हो जाए, भाज्य खत्म ना हो जाए। देखो अभी तक माइनस एट के साथ लड़ने वाला कोई नहीं आया था ना, इसलिए एक और बार अभी करना पड़ेगा, माइनस एट के साथ लड़ने वाला भी अब सामने आएगा, तो पूरी तरह से खत्म होना चाहिए ना भाज्य आपका, इतना समझते होंगे आप लोग, है ना। अब टारगेट है माइनस फोर एक्स स्क्वायर, तो फोर एक्स स्क्वायर में क्या मल्टीप्लाई करें कि माइनस फोर एक्स स्क्वायर आए, ऑब्वियसली माइनस वन का, four x square minus one का माइनस फोर एक्स स्क्वायर आएगा, minus four x square minus three x plus two, clear, ठीक है, है ना, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा। चलो अब साइन अपोजिट कर लेते हैं, प्लस प्लस यहाँ माइनस, क्लियर। चलिए अब देखिए, तो minus four plus four cancel, plus ग्यारह प्लस तीन प्लस का चौदह एक्स और माइनस एट माइनस दस, तो बताइए शेषफल चौदह एक्स माइनस दस आया क्या, ये वाला। तो इस क्वेश्चन के जरिए मेरी आपसे ये रिक्वेस्ट है कि इस क्वेश्चन के जरिए ना आप ये जो मेथड है, ये प्रोसेस है, इसको सीखो थोड़ा सा, है ना, जरूरी। देखो हम कुछ भी नहीं छोड़ सकते आज के टाइम में ना। आप बोलोगे सर इतना टाइम कहाँ मिलेगा एग्जाम में, नहीं मिलेगा, लास्ट के लिए छोड़ो ऐसे क्वेश्चन को, कोई दिक्कत नहीं है। यदि मेरे सामने ऐसा क्वेश्चन आएगा तो मैं तो करूंगा यार सेकंड्स में, कोई टाइम थोड़े ना लगता है। प्रैक्टिस करने के बाद चाहे आपको बड़ा लग रहा हो, लेकिन प्रैक्टिस करने के बाद टाइम नहीं लगेगा, एक से डेढ़ मिनट में आराम से होगा ये, बहुत फटाफट बहुत स्पीड से होता है। आप बोलोगे तो आप घड़ी लगाइए, मैं थर्टी सेकंड्स में करके दिखा दूंगा पूरा इसको, क्लियर। ज़्यादा से ज़्यादा एक मिनट लगेगा, सवा मिनट डेढ़ मिनट लगेगा, कोई दिक्कत नहीं। कुछ सवाल ज़्यादा टाइम लेंगे, कुछ सवाल नहीं लेंगे। लेकिन अब सोचो, आपको जिस कॉम्पिटिटर से लड़ना है, जिस कॉम्पिटिटर से अपने आप को लड़ना है, आपको उसकी तुलना में ज़्यादा ज्ञान होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए चीज़ों का, तभी तो आगे बढ़ोगे कि नहीं बढ़ोगे ओवरऑल, क्लियर। तो ऐसे क्वेश्चन को लास्ट के लिए छोड़ो, कोई बात नहीं, ऐसे क्वेश्चन यदि इन केस आ जाते हैं, ठीक है, बट ये सीखना जरूरी है यार, यदि आपको भीड़ में आगे बढ़ना है, ओवरऑल बड़ा नंबर लाना है लोगों से, ठीक है, अच्छे मार्क्स लाना है तो, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं, नेक्स्ट वाला क्वेश्चन लेते हैं। तो अब हम वही क्वेश्चन करेंगे टाइप फर्स्ट के सारे, जिनमें हमें इस प्रकार का डिवाइड करना ही पड़ेगा, कोई शॉर्ट ट्रिक काम नहीं करेगा, ठीक है। चलो और आगे चलते हैं।
चार के बाद हम चलते, रिपीट कर करके देखना है, है ना। चार के बाद हम चलते हैं सवाल नंबर बारह पर, बारह पर आते हैं, ठीक है। अब इस बारह में देखिए आप क्या करना है आपको, two x square minus three x minus five में एक्स प्लस वन से डिवाइड देकर भागफल निकालना है। इसमें शेषफल नहीं, इसमें भागफल निकालना है। Two x square minus three x minus five में एक्स प्लस वन से डिवाइड देना है ना। किससे डिवाइड देना है? एक्स प्लस वन से। क्लियर है क्या इतनी बात? ठीक है। अब देखिए यहाँ पे क्या है कहानी, सुनिए। एक्स प्लस वन से, क्लियर है इतनी बात? ठीक है। अभी ध्यान दीजिए सभी लोग, है ना, क्या बता रहा हूं मैं, ठीक है। एक्स प्लस वन से डिवाइड देना है। अब इसको चाहो तो देखो यार, एक तरीका होता है, मैं आपको क्वाड्रेटिक इक्वेशन सिखाऊंगा अलग से अभी, है ना, उसमें आप सीखेंगे क्वाड्रेटिक इक्वेशन, ठीक है। Two x square minus three x minus five और एक्स प्लस वन, क्या होता है ना, इसको हम फैक्टराइजेशन कर लेते हैं। इसका फैक्टराइजेशन, इसका फैक्टराइजेशन यदि आप करेंगे तो क्या हो जाएगा ना, इसका फैक्टराइजेशन मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। Two x square minus three x minus five divided by x plus one, ठीक है ना। तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, देखिए फाइव टू ज़ा टेन ना, तो प्लस पाँच और माइनस दो, तो टू एक्स स्क्वायर माइनस पाँच माइनस दो एक्स माइनस पाँच, क्लियर, ठीक है, है ना। अब देखिए यहाँ पे क्या है कहानी, सुनिए ठीक से, है ना, ठीक है। तीन को हम पाँच माइनस दो लिख सकते हैं, टू एक्स स्क्वायर, ये आपने स्कूल में सीखा होगा ना, स्प्लिटिंग द मिडिल टर्म ऐसे करके, पाँच दूनी दस, दस के ऐसे दो फैक्टर करो, गुणनखंड करो के डिफरेंस तीन आए, दो एक्स माइनस पाँच। अब देखो इसमें एक्स कॉमन है, इसमें वन कॉमन है, क्लियर। इसमें से एक्स कॉमन निकालोगे आप, एक्स यदि आप कॉमन निकालते हो, ठीक है, तो अंदर क्या बचेगा, टू एक्स माइनस फाइव, और उसमें से यदि वन कॉमन निकालोगे तो टू एक्स माइनस फाइव, तो दोनों में two x minus five common है क्या, तो बताइए इधर से एक्स बचेगा, इधर से क्या बचेगा, वन। तो इस प्रकार फैक्टराइज हो जाएगा ना ये। मैं ये ओरली करता हूं, मेरे पास और भी शॉर्टकट तरीके मैं बताऊंगा आपको इसके। अभी क्वाड्रेटिक इक्वेशन जब आप सीखोगे ना समझ में आएगा। तो ये कैंसिल कर दो आप, तो क्या बचा, answer is two x minus five. या फिर मैं जो मेथड, हम जो मेथड की बात कर रहे हैं उसी से करते हैं फिर। चलो इसको टारगेट बनाना है, याद है ना आपको मेथड, ठीक है। तो x में किसका मल्टीप्लाई करें, टू एक्स का, तो टू एक्स इंटू एक्स बताइए आ जाएगा क्या टू एक्स स्क्वायर, टू एक्स स्क्वायर है ना, और टू एक्स का मल्टीप्लाई वन में भी करेंगे फिर, ठीक है, टू एक्स इंटू एक्स आ गया ना, टू एक्स स्क्वायर टारगेट है, तो टू एक्स का मल्टीप्लाई दोनों में करेंगे, प्लस का टू एक्स, ठीक है, तो माइनस ये भी माइनस है ना, तो ये cancel, minus three x minus two x minus five x minus five. चलो अब अगला टारगेट क्या है हमारा, माइनस फाइव एक्स, तो क्या मल्टीप्लाई करें माइनस फाइव का, तो माइनस फाइव एक्स का मल्टीप्लाई दोनों में करोगे तो ये आएगा और पूरा कैंसिल हो रहा है, देखो आप रिमाइंडर जीरो, तो भागफल टू एक्स माइनस फाइव बना क्या नहीं बना, ये टू एक्स माइनस फाइव। आपको थोड़ा सा इरिटेटिंग लगा होगा, सही ये क्या नया ले आया है बीच में, है ना, ठीक है, बट आप देखो ना टू एक्स माइनस फाइव है ना, ठीक है, इस प्रकार से कर लो, कोई बात नहीं, ठीक है। चलो आगे चलते हैं, नेक्स्ट वाले क्वेश्चन पर चलते हैं ना, ठीक है। अगले सवाल ये समझ में आया क्या सभी को, क्लियर है ना? थोड़ा सा पेशेंस रखना, देखो algebra पढ़ने में स्टेप बाय स्टेप एक एक चीज आपको बताने वाला हूं, है ना, ठीक है, एक एक चीज स्टेप बाय स्टेप, है ना। चलो आगे चलते हैं नेक्स्ट वाले क्वेश्चन पर। ये बारह नंबर का सवाल था, ठीक है, बारह के बाद तेरह पर चलते हैं। तेरह वही सेम कहानी, fifteen x square minus eleven x plus two को किससे डिवाइड देना है, थ्री एक्स माइनस वन से, है ना। तो fifteen x square minus eleven x plus two को हमें डिवाइड देना है थ्री एक्स माइनस वन से, क्लियर, ठीक है। तो चलो अब क्या मल्टीप्लाई करें इसमें, है ना, टारगेट ये फिफ्टीन एक्स स्क्वायर हमारा। मैं बोल रहा हूं ना चार पांच क्वेश्चन करोगे और देखोगे रिपीट रिपीटेशन में तो प्रैक्टिस होगी ही होगी, है ना। थ्री एक्स का मल्टीप्लाई करते हैं फाइव एक्स में, ठीक है, तो इसका मल्टीप्लाई करो इसमें तो फिफ्टीन एक्स स्क्वायर बनेगा कि नहीं बनेगा, क्लियर। अब इसका मल्टीप्लाई दोनों में कर लो आप, है ना, इसमें करोगे तो माइनस फाइव एक्स आएगा। चलो वही साइन अपोजिट, माइनस प्लस, ये कैंसिल, ये minus eleven plus five minus six x plus two, clear. तो चलिए माइनस टू यहां पर आ जाएगा, है ना, minus six x minus minus plus two, clear, तो ये प्लस और ये माइनस, क्लियर, ये कैंसिल, ये भी कैंसिल, जीरो जीरो, क्लियर, तो five x minus two, clear, ठीक है, है ना, आया समझ आया सभी को, क्लियर है। चलो नेक्स्ट पर चलते हैं, आगे चलते, समझ रहे हो, है ना। चौदह नंबर, ठीक है, तो शेषफल क्या है, अरे शेषफल वाला क्वेश्चन तो आप कर चुके हैं, तो शॉर्टकट मेथड से हो जाएगा ना, रिमाइंडर याद है ना आपको, x की वैल्यू ये कर चुके हैं हम क्वेश्चन, है ना, इसको जीरो के बराबर रखोगे तो x की value minus three by two इसमें रखोगे तो शेषफल आ जाएगा, याद है ना वो मेथड। देखो videos को रिपीटेशन में जब तक नहीं देखोगे ना, चीजें पढ़ते जाओगे भूलते जाओगे, रिपीटेशन बहुत जरूरी है। चलो हाँ चलो इसको करते हैं, ठीक है, इसमें रिमाइंडर निकालना है आपको, है ना। चलिए x cube minus six x square plus eleven x minus six को किससे भाग देना है, x square minus four x plus three से विभाजित किया जाए तो शेषफल क्या आएगा, है ना, x cube minus six x square plus eleven x minus six, है ना।
X cube minus six x square plus eleven x minus six में किससे डिवाइड देना है, x square minus four x plus three से, है ना, प्लस थ्री, ठीक है। चलो अब देखो ये टारगेट है हमारा, एक्स क्यूब हमारा टारगेट है, तो किसका मल्टीप्लाई करें इसमें बताओ ना, एक्स स्क्वायर में एक्स का ऑब्वियसली, तो हो गया ना एक्स क्यूब, एक्स का मल्टीप्लाई इसमें माइनस फोर एक्स स्क्वायर और plus three x, clear, minus plus minus. चलो अब देखो है ना, तो ये कैंसिल, ये कितना आएगा माइनस टू एक्स स्क्वायर और plus eleven minus three plus का एट एक्स माइनस सिक्स। चलो अब अगला target minus two x square है हमारा, तो चलिए माइनस टू, तो माइनस टू का मल्टीप्लाई इसमें करेंगे तो minus two x square, minus two का मल्टीप्लाई इसमें भी करेंगे तो प्लस एट एक्स और माइनस सिक्स हो गया ना रिमाइंडर जीरो। देखो सब कैंसिल हो जाएंगे, सब के सब, है ना, सब कैंसिल, तो रिमाइंडर क्या आएगा जीरो। बोलो समझे कि नहीं समझे, क्लियर इतनी बात है ना। तो शेषफल आ जाएगा जीरो, यानी कि भागफल क्या आया, अच्छा रिमाइंडर निकालना था तो रिमाइंडर इज जीरो, शेषफल शून्य आया, है ना, ठीक है। आया क्या समझ में है सभी को? माइनस टू का मल्टीप्लाई करेंगे तभी तो माइनस टू एक्स स्क्वायर आएगा ना, टारगेट हम अचीव कर पाएंगे, क्लियर। चलो और आगे चलते हैं, है ना। तो इस मेथड की थोड़ी सी प्रैक्टिस करो, बस यही आज की इस क्लास का पर्पस है हमारा, है ना। इसका मतलब ये नहीं केवल यही पढ़ेंगे, अभी ये खत्म हो जाएगा नई चीज भी चालू कर देंगे वहीं पर, है ना, तो भागना नहीं। चलो आगे चलते हैं, पंद्रह के बाद सवाल नंबर सोलह, सोलह पर आते हैं। भागफल ज्ञात करें, आप भी कर सकते हो, है ना। देखिए six y square plus six y minus twelve, इसमें किससे डिवाइड देना है, वाई माइनस वन से। तो चलो देख लेते हैं, है ना, ठीक है। तो y में किसका मल्टीप्लाई करें, ये टारगेट है हमारा, है ना, सिक्स वाई स्क्वायर, ठीक है। तो y में किसका मल्टीप्लाई करें, सिक्स वाई का, क्लियर। तो six y square minus six y, plus का माइनस माइनस का प्लस, है ना, ये कैंसिल, ठीक है, plus six y plus six y plus का twelve y minus twelve, clear, ठीक है। चलिए अब देखिए यहां पर, है ना, अब किसका मल्टीप्लाई कर ले इसमें, प्लस ट्वेल्व का, तो twelve y minus twelve, clear. Twelve का मल्टीप्लाई इसमें भी इसमें भी, तो सेम बनाना होता है ना, माइनस प्लस कैंसिल जीरो। तो क्या निकालना था इसमें, भागफल, तो भागफल सिक्स वाई प्लस ट्वेल्व आएगा, सिक्स वाई प्लस ट्वेल्व। अरे हट, सारे ऑप्शन गलत है, चेंज कर लेना, answer will be six y plus twelve, clear, ये आएगा, है ना, चेंज कर लेना, ऑप्शन सारे गलत है, कोई बात नहीं, ठीक है। चलो नेक्स्ट पर चलते हैं, अभी हम अगले सवाल पर चलते हैं ना, ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है ना।
सोलह सत्रह के बाद इकतालीस, सोलह के बाद सत्रह पर आ जाते हैं पहले ना, सत्रह। हाँ तो एक नोटबुक की कीमत होगी, ओके ठीक है। अब देखो ये क्वेश्चन कैसा है ना, मैं आपको बताता हूं पहले, देखो सुनो ठीक से, मैं बताता हूं, है ना, ये क्वेश्चन की कहानी क्या है एग्जैक्टली। हाँ जैसे x माइनस टू नोटबुक की कीमत, जैसे फॉर एग्जाम्पल, चलो एक एग्जाम्पल लेता हूं, मान लो एक नोटबुक की कीमत है दस रुपए की एक बुक, टेन रुपीज पर बुक, और मान लो हमने पांच बुक ले ली, कितनी बुक ले ली, पांच, तो बताइए टोटल पैसा कितना लगा, पचास रुपए लग गए कि नहीं लग गए बताइए, टोटल पैसे कितने लग गए, पचास रुपए। Ten rupees per book into five book बराबर टोटल पैसा कितना लगा, पचास रुपए। क्लियर है इतनी बात, ठीक है। अब ध्यान देना, ये क्या है, प्राइस बुक का, टेन रुपीज पर बुक क्या है, बुक का प्राइस। क्लियर है इतनी बात, इनटू फाइव बुक्स, ये फाइव बुक्स क्या है, नंबर ऑफ बुक्स, बराबर पचास रुपए क्या है, खर्च है, एक्सपेंडिचर है ना, ठीक है, टोटल प्राइस, टोटल खर्च या टोटल प्राइस। चलो तो ये एक रिलेशन है जिसके ऊपर ये क्वेश्चन है। अब नोटबुकों की संख्या कितनी है, एक्स माइनस टू नोटबुक की कीमत, ठीक है, एक्स माइनस टू बुक्स, किताबों की संख्या दी है, यानी कि एन का वैल्यू क्या दिया है, एक्स माइनस टू, क्लियर है ना, एन का वैल्यू दिया है एक्स माइनस टू की कीमत, कीमत यानी कि टोटल खर्च, इसका टोटल कीमत, इसका वैल्यू क्या दिया है, two x cube minus eight x square plus five x plus six, clear. और हमें पूछा है एक नोटबुक की कीमत, यानी कि एक नोटबुक का प्राइस निकालना है। अब आप ही सोचो, यदि ये निकालना है तो x माइनस टू से इसमें डिवाइड देना पड़ेगा या नहीं, x माइनस टू से इसमें डिवाइड देंगे, है ना, x माइनस टू से जब हम इसमें डिवाइड देंगे तो प्राइस आएगा कि नहीं आएगा, एक बुक का प्राइस। क्लियर, समझ में आई बात। तो x माइनस टू से इसमें क्या देना पड़ेगा, डिवाइड, मतलब प्राइस निकालने के लिए, अब समझो आप बात को, है ना, प्राइस निकालने के लिए थोड़ा टाइम ले रहा हूं, स्पीड बढ़ाकर देख लो, बट एक एक चीज बताना जरूरी है यार, हाँ सॉरी, ठीक है, डबल कर लो आप स्पीड, ठीक है, x माइनस टू इसके अपॉन में आएगा। चलिए निकालते हैं प्राइस, ठीक है, है ना, तो two x cube minus eight x square plus five x plus six है ना, Plus five x plus six में किससे डिवाइड देना है, एक्स माइनस टू से। क्लियर, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे क्या है कहानी, सुनिए, है ना, ठीक है। तो टारगेट है ये, जानते हो ना आप तो, ये मेथड तो आपको पता ही है हमारी, है ना। टू एक्स स्क्वायर का इसमें मल्टीप्लाई करेंगे हम, है ना, तो ये हो गया two x cube minus four x square, है ना। अरे यार हट, eight x square minus eight x square ना, प्लस फाइव एक्स प्लस सिक्स, ठीक है। Two x cube minus four x square minus eight plus four minus four x square plus five x plus six. अगला target minus four x square है, है ना। तो चलिए माइनस का फोर एक्स, ठीक है, तो माइनस फोर एक्स का मल्टीप्लाई इसमें करेंगे। अच्छा इसमें क्या मल्टीप्लाई करेंगे, माइनस फोर एक्स स्क्वायर आए तो माइनस फोर एक्स करेंगे कि नहीं करेंगे, इसी बहाने तो ये वैल्यूज मिलते हैं हमें। क्लियर, ठीक है। देखो ये प्राइस बनना चालू हो गया ना हमारा, भागफल ही तो आंसर होगा ना, इसमें इससे डिवाइड देंगे तो क्या आएगा, भागफल ही तो आएगा कि नहीं आएगा जो आता है वो, ठीक है, क्वेश्चन क्लियर। तो two x square minus four x किसमें है, देखो इसमें ये सिर्फ, तो ऑब्वियसली आंसर हो गया, आगे निकालने की जरूरत ही नहीं है। Two x square minus four x है ना, चलो कर लेते हैं वैसे, माइनस फोर एक्स का मल्टीप्लाई इसमें, तो माइनस फोर एक्स स्क्वायर और plus eight x, clear, minus plus plus का माइनस, तो ये कैंसिल, प्लस पांच माइनस आठ, माइनस का तीन एक्स प्लस सिक्स, क्लियर। अब देखो यहां पे क्या करेंगे हम, माइनस थ्री, क्या माइनस थ्री एक्स टारगेट है ना यार, तो माइनस थ्री का मल्टीप्लाई करेंगे इसमें, तो माइनस थ्री एक्स और प्लस सिक्स, आ गया क्या रिमाइंडर जीरो, देखो ना सेम टर्म हो गई ना दोनों, तो रिमाइंडर क्या आ जाएगा जीरो। तो भागफल क्या बना, two x square minus four x minus three, clear. तो एक नोटबुक की कीमत कैसे निकालेंगे, समझ में आया क्या आप लोगों को, क्लियर है सभी को? चलो और आगे चलते हैं ना, आगे चलते हैं, ठीक है। X square plus x minus seventy two में किससे डिवाइड देना है, एक्स माइनस एट से, है ना। तो देखिए x square plus x minus seventy two में हमें डिवाइड देना है एक्स माइनस एट से। क्लियर है इतनी बात, ठीक है। अब देखिए यहां पर है ना क्या है कहानी, ध्यान दीजिएगा सभी लोग, ठीक है, है ना।
हाँ देखिए, है ना, x square plus x minus seventy two में एक्स माइनस एट से डिवाइड देना है। तो ये तो अलग ही दिख रहा है यार, अलग ही दिख रहा है कि इसके जो फैक्टर है ना वो एक तो है एक्स प्लस नाइन और एक्स माइनस एट, तो एक्स प्लस नाइन ही आंसर आएगा इसका। यदि आप फैक्टराइज कर सको या फिर ऐसे कर लेते हैं, चलो टारगेट एक्स स्क्वायर है, एक्स स्क्वायर किससे टारगेट करेंगे, एक्स से, तो एक्स का इंटू दोनों में करेंगे तो x square minus eight x, clear. तो x square plus minus eight x है ना, तो ये कैंसिल हो जाएगा, plus x plus eight x कितना हुआ, प्लस नाइन एक्स माइनस का सेवेंटी टू है ना, वैसा का वैसा हम कॉपी करेंगे, ठीक है। चलो अब अगला टारगेट हमारा क्या है, नाइन एक्स, क्लियर। तो एक्स में क्या मल्टीप्लाई करें, नौ का, तो नौ का मल्टीप्लाई एक्स में करेंगे तो नाइन एक्स और आठ में करेंगे तो माइनस सेवेंटी टू, तो हो गया ना जीरो जीरो। देखो अपोजिट साइन करोगे तो सेम टर्म में कट जाएगा ना, माइनस प्लस, क्लियर। तो एक्स प्लस नाइन का आंसर आएगा, ये एक्स प्लस नाइन। चलो आगे चलते हैं नेक्स्ट पर और देखते हैं ना कौन सा क्वेश्चन ऐसा है। हाँ ये भी क्वेश्चन ऐसा ही कुछ है, चलिए इसको कर लेते हैं। Four x cube minus two x square minus three में two x square minus one से डिवाइड देना है ना। Four x cube minus two x square minus three में हमें डिवाइड देना है two x square minus one से, क्लियर, ठीक है। चलो अब देखो यहाँ पे है ना, तो फोर एक्स क्यूब बनाने के लिए टू एक्स स्क्वायर में किससे मल्टीप्लाई करें, तो बताइए इंटू टू एक्स है ना, तो टू एक्स का मल्टीप्लाई इसमें भी इसमें भी करेंगे तो क्या हो जाएगा ये फोर एक्स क्यूब है ना, और minus two x, two x का मल्टीप्लाई इसमें करेंगे फोर एक्स क्यूब और माइनस टू एक्स आएगा। अब आप एक चीज देखो, पावर मैच नहीं हो रही है ना, तो पावर ये पहली बार ऐसा कैसा है हमारे सामने, पावर मैच नहीं हो रही है। जब पावर मैच नहीं हो रही है तो उसको मैं लास्ट में लिखने का है फिर, है ना, लास्ट में पावर किससे भी मैच नहीं हो रहा ना, ठीक है, लास्ट में, ठीक है। चलो अब साइन अपोजिट, प्लस का माइनस और माइनस का प्लस, चलिए तो ये cancel, minus two x square plus का टू एक्स और माइनस का थ्री हम कहां लिखेंगे, लास्ट में, clear, minus two x square है ना, ठीक है। तो चलिए अब टू एक्स स्क्वायर में क्या मल्टीप्लाई करेंगे, माइनस टू एक्स स्क्वायर है, माइनस वन का ऑब्वियसली, तो माइनस वन का मल्टीप्लाई इसमें करेंगे तो minus two x square माइनस माइनस प्लस वन आएगा कि नहीं आएगा? क्लियर। चलो अब देखो माइनस का प्लस कर लो और प्लस का माइनस, तो ये कैंसिल और ये आएगा two x minus four. Clear. तो भागफल क्या आया? भागफल टू एक्स माइनस वन आया। क्वेश्चंट क्या आया? Two x minus one. Clear. तो quotient will become two x minus one, ठीक है, है ना, two x minus one quotient है और शेषफल निकालना होता तो two x minus four. Clear. चलिए चलते हैं आगे, नेक्स्ट पर चलते हैं ना। हाँ एक मिनट, हाँ इसके बाद जो है 43 नहीं 44, यस इसको कर लेते हैं, चलो है ना 44, ठीक है। इसको सिंप्लीफाई करना है आपको, सिंप्लीफाई मतलब डिवाइड देना है एन माइनस सिक्स एक्चुअली। तो या तो आपको स्प्लिटिंग द मिडिल टर्म आता हो या फिर जो मेथड बताई उसी से, है ना, एन माइनस सिक्स से डिवाइड देना है, ठीक है। तो इसके फैक्टराइजेशन क्या क्या होंगे? इसके फैक्टराइजेशन होंगे n minus n minus six, है ना, और एन प्लस ट्वेल्व, ये होगा फैक्टराइजेशन इसका, ठीक है, है ना, अपॉन एन माइनस सिक्स। तो n minus six n minus six cancel, answer will be n plus twelve. गुणनखंड यदि करना तो मैं सिखाऊंगा आपको, नहीं आता है अभी तो, या फिर आप उससे कर लो हमारा method. N square plus six n minus seventy two में किससे डिवाइड देना है? एन माइनस सिक्स से। क्लियर। तो चलिए एन ये टारगेट है हमारा, ठीक है। तो n into n, n square minus six n minus six n. Clear. चलो प्लस का माइनस कर लेते हैं, माइनस का क्या कर लेते हैं प्लस, ये कैंसिल और twelve n minus seventy two. Clear. चलो अब देखो यहाँ पे क्या करेंगे हम, है ना, तो ट्वेल्व एन, तो एन में ट्वेल्व का मल्टीप्लाई करेंगे अभी, तो आ गया ना ट्वेल्व एन, और ट्वेल्व सिक्स से माइनस सेवेंटी टू आ गया रिमाइंडर जीरो जीरो, सब कैंसिल हो जाएगा ना सेम है, तो एन प्लस ट्वेल्व आएगा ना, ये देखो एन प्लस ट्वेल्व आया था। चलो और आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, है ना। शेषफल क्या होगा कर चुके हम, भागफल क्या होगा, x माइनस फाइव से डिवाइड करने पर भागफल क्या होगा, चलो इसको कर लेते हैं। Forty six, x cube minus three x square minus thirteen x plus fifteen, है ना, x cube minus three x square minus thirteen x plus minus fifteen, है ना, x cube minus three x square minus thirteen x plus fifteen. Clear. इसमें हमें किससे डिवाइड देना है, x माइनस फाइव से।
क्लियर, ठीक है। चलो अब देखो यहाँ पे है ना क्या है कहानी, ध्यान दीजिए सभी लोग, मैं क्या बता रहा हूं, है ना, ठीक है, ध्यान देना है सभी को। चलिए इसमें मल्टीप्लाई करेंगे किसका, x का, क्लियर, ठीक है, एक्स स्क्वायर का, है ना, तो एक्स स्क्वायर का इसमें मल्टीप्लाई करेंगे तो x cube minus five x square, clear, तो प्लस का माइनस और माइनस का प्लस, है ना, ठीक है, तो ये कैंसल और ये two x square minus thirteen x plus fifteen, clear. तो चलो अब किसका मल्टीप्लाई करें हम, प्लस टू एक्स का, तो two x square minus ten x, clear, plus का माइनस माइनस का प्लस, ये कैंसल, ये माइनस थ्री एक्स प्लस पंद्रह, क्लियर। तो चलिए अब देखिए यहाँ पे माइनस थ्री लगा लें हम, तो माइनस थ्री एक्स प्लस पंद्रह सेम है तो कट जाएगा, जीरो जीरो, क्लियर। तो क्या आया देखो क्वेश्चन भागफल, x square plus two x minus three, ये रिलेशन। अच्छा केवल इतना पोर्शन बन जाने पर भी, सिर्फ इतना बन जाने पर भी आप चेक मिला सकते हो यहाँ पर, है ना, पूरा करने की जरूरत भी नहीं है, इतना सा बन जाने पर भी आप मिला सकते हो, ठीक है। चलो आगे देखते हैं, फोर्टी सेवन कितना घटाया जाए कि इसको बाद में करेंगे, भागफल का प्रथम पद क्या होगा। अब देखो ये सवाल कितना शानदार और कितना सरल सा है, यहीं से हो जाएगा सीधे। इसमें x माइनस वन के द्वारा विभाजित किया जाता है तो भागफल का प्रथम पद क्या होगा। X माइनस वन के द्वारा विभाजित करने का मतलब है टू एक्स स्क्वायर, सीधी सी बात है, ये आंसर आएगा, इसका अलग ही दिख रहा है, देखो मैं करके दिखाता हूँ। Two x cube minus three x plus four ना, इसमें हमें किससे डिवाइड देना है, x माइनस वन से, क्लियर, ठीक है। तो चलो किससे मल्टीप्लाई करें इसमें कि टू एक्स क्यूब आ जाए, क्लियर। टू एक्स स्क्वायर से करेंगे क्या, तो आ जाएगा टू एक्स क्यूब, क्लियर। तो भागफल का प्रथम पद टू एक्स स्क्वायर ही बनेगा ना, सीधी सी बात है, ये टू एक्स स्क्वायर, क्लियर। इतनी बात किया सभी को, है ना, ओके। चलो नेक्स्ट पर चलते हैं। एक्स प्लस वन से शेषफल हम निकाल चुके हैं, एट द रेट किसका प्रतीक है, ठीक है, ये समझ में आ रहा ना आपको क्या करना है इस क्वेश्चन में, देखो ना सरल सी बात है यार। At the rate divide two x minus three, divide मतलब अपॉन में आएगा टू एक्स माइनस थ्री, बराबर में क्या आएगा टू एक्स प्लस थ्री, ठीक है। तो एट द रेट बराबर इन दोनों का मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है, है ना, टू एक्स प्लस थ्री का, तो two x plus three two x minus three का जब हम मल्टीप्लाई करेंगे तो आप जानते होंगे शायद एक फॉर्मूला होता है, Four x square minus nine आ जाएगा क्या ये? क्या फॉर्मूला होता है? ए प्लस बी और ए माइनस बी, मतलब कि a square minus b square, तो four x square minus nine, clear, ठीक है। चलिए देखिए आगे चलते नेक्स्ट पर, है ना, ये कर चुके हैं हम, है ना। कितना घटाया जाए ये मैं आऊँगा इस पर अभी, है ना, ठीक है। हैश का मान अब बताओ, x प्लस फोर से इधर डिवाइड देंगे कि नहीं देंगे, तभी हैश का वैल्यू आएगा कि नहीं। X प्लस फोर से दे दोगे आप डिवाइड, निकाल लोगे ना आंसर, ठीक है। X plus four x plus three वैसे इसका आंसर आएगा x प्लस थ्री, आप कर लेना, है ना, इतना तो करना है यार अब, है ना, ठीक है। फिफ्टी फोर गुणनखंड है तो ए का मान कर चुके हैं हम। भाग देने पर भागफल क्या होगा, चलो इसको कर लेते हैं, है ना, ठीक है। थ्री वाई की power four minus three y cube minus four y square, देख लेते हैं, है ना, ठीक है। क्या है कहानी, थ्री वाई की power four minus three y cube minus four y square, है ना। थ्री वाई की power four minus four y square minus four y, clear, हाँ, y square minus two y, है ना। इससे इसमें हमें डिवाइड देना है, ठीक है, इसको करेक्शन कर लेना है, स्क्वायर नहीं है यहाँ पे, है ना, सिर्फ फोर वाई है, clear. Y square minus two y से हमें डिवाइड देना है। चलो सबसे पहला टारगेट हमारा थ्री वाई की पावर फोर है क्या, चलिए तो हम इसमें मल्टीप्लाई करेंगे थ्री वाई स्क्वायर से, क्लियर, ठीक है। तो चलिए कर लेते हैं मल्टीप्लाई, तो ये आएगा थ्री वाई की power four minus six y cube, clear, ठीक है। चलो अब देखो माइनस और ये प्लस है ना, तो ये cancel, three y cube minus four y square minus four y, clear. अब हमारा टारगेट है ये, क्लियर। चलो तो अब वाई स्क्वायर में क्या मल्टीप्लाई करें, तो सीधी सी बात है प्लस का थ्री वाई लेंगे क्या, तो चलो थ्री वाई का मल्टीप्लाई इसमें करेंगे, तो three y cube minus six y square, clear, ठीक है, है ना। ये माइनस और ये प्लस, क्लियर, ये कैंसिल, ये क्या आएगा प्लस का टू वाई स्क्वायर आएगा, माइनस का क्या आएगा फोर वाई, क्लियर। अब क्या मल्टीप्लाई करें इसमें कि प्लस का टू वाई स्क्वायर बने, टू का, तो बन गया क्या भागफल three y square plus three y plus two, ये देखो, है ना। तो two y square minus four y, Three y square plus three y plus two, clear. चलिए और आगे चलते थोड़ा सा, है ना। देखिए ये वाला क्वेश्चन इसको ले लेते हैं, fourteen x square minus twenty nine x y minus eighteen y square, है ना। इसको इससे द्वारा विभाजित करना है, डिवाइड देना है। Fourteen x square minus twenty nine x y minus eighteen y square, है ना, माइनस एटीन वाई स्क्वायर, है ना, ठीक है। किससे डिवाइड देना है इसमें, two x minus five y से डिवाइड देना है, है ना, ठीक है। चलिए अब यहाँ देखिए सभी लोग, है ना, फोर्टीन एक्स स्क्वायर को टारगेट करना है पहले हमें, ठीक है। तो टू एक्स एक्स का मल्टीप्लाई करेंगे सेवन एक्स का, क्लियर, ठीक है। तो इसमें भी करेंगे, इसमें भी करेंगे, दोनों में इंटू करेंगे। तो ये फोर्टीन एक्स स्क्वायर और minus thirty five x y, clear है ना। चलो माइनस और ये प्लस, ठीक है, कैंसल, कितना आएगा six x y minus eighteen y square, clear, ठीक है। अब सिक्स एक्स वाई हमें बनाना है, ठीक है, है ना। तो इसको हम लेंगे थ्री वाई, थ्री वाई लेंगे तभी तो मल्टीप्लाई करके थ्री टू जा सिक्स एक्स वाई का टारगेट पूरा होगा ना। थ्री वाई का मल्टीप्लाई इसमें भी तो माइनस पंद्रह वाई स्क्वायर है ना, तो प्लस का माइनस माइनस का प्लस, क्लियर, ये कैंसिल है ना। तो minus three y square remainder आएगा क्या, क्या निकालना था इसमें, अच्छा रिमाइंडर ही निकालना, minus three y square, perfect, ठीक है। आया समझ में आया क्या सभी को? चलो और क्वेश्चन देखते हैं, और क्या क्वेश्चन है इसमें, एक मिनट, है ना, वो क्या घटाया जाए क्या जोड़ा जाए, ठीक है। हाँ ये देखो, this is very very important question, ठीक है। इस क्वेश्चन को हम देखते हैं ना क्या कहानी इसकी, ठीक है। चलो देख लेते हैं। Fourteen x cube minus five x square plus nine x minus one में से कितना घटाया जाए कि परिणामी बहुपद टू एक्स माइनस वन से पूर्ण रूप से विभाजित हो जाए, ठीक है। Fourteen x cube minus five x square plus nine x minus one में से, है ना, तो ध्यान देना, फोर्टीन एक्स क्यूब, शांति रखना थोड़ा सा, क्या बता रहा हूं समझो, plus nine x minus one में से क्या घटाया जाए कि किससे डिविजिबल हो जाए, टू एक्स माइनस वन से। इसमें क्या घटाए कि किससे डिवाइड हो जाए, टू एक्स माइनस वन से, क्लियर। अच्छा अब एक बात बताओ, एक सवाल आपसे पूछता हूं, जैसे सत्रह, सत्रह में मैं क्या माइनस करूं, सत्रह में से क्या घटाऊं कि पांच से डिविजिबल हो जाए, मिनिमम न्यूनतम सत्रह में से क्या घटाऊं कि पांच से डिविजिबल हो जाए। आप बोलोगे सर दो रुपए कम कर दो, पंद्रह, पांच से डिवाइड हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा? सोचो ना, अंदर से आता है कि नहीं आता है। सत्रह में क्या घटाऊं कि पांच से डिविजिबल हो जाए, ऑब्वियसली दो रुपए, दो रुपए घटाएंगे आ जाएगा कि नहीं आ जाएगा? इतना समझ में आ रहा, दो रुपए घटाएंगे। अब वो दो रुपए बाई प्रोसेस कैसे लाएंगे, तो पांच तिया पंद्रह, तो बताइए शेषफल दो आएगा कि नहीं आएगा?
पांच तिया पंद्रह, शेषफल कितना आएगा? दो। शेषफल यानी कि क्या, आज समझो, अभी तक आपने ध्यान नहीं दिया होगा, सिर्फ रिमाइंडर रिमाइंडर शेषफल आता था। शेषफल बताता क्या है? मतलब सत्रह के अंदर पांच के रिस्पेक्ट में कितना शेष रखा हुआ है? दो। सत्रह के अंदर पांच के रिस्पेक्ट में शेष यानी कि एक्स्ट्रा कितना रखा है, एक्स्ट्रा कितना रखा है, एक्स्ट्रा निकाल लो। तो सत्रह के अंदर पांच के रिस्पेक्ट में बताइए दो रुपया एक्स्ट्रा रखा है कि नहीं रखा है? सत्रह में से दो रुपया निकाल लो तो पंद्रह पांच से डिविजिबल होगा कि नहीं होगा? तो रिमाइंडर ही घटाई जाने वाली संख्या बनती है कि नहीं बनती है? सत्रह में क्या घटाएं कि पांच से डिवाइड हो जाए, तो बताइए रिमाइंडर खुद ही घटाई जाने वाली संख्या बनती है कि नहीं बनती है? क्लियर है इतनी बात है ना? ठीक है, तो ध्यान दीजिए, मतलब इसमें ऐसा क्या घटाएं, इस रिलेशन में ऐसा क्या घटाएं कि इससे डिवाइड हो जाए, तो रिमाइंडर ही आंसर बनेगा कि नहीं बनेगा? कौन आंसर बनेगा? रिमाइंडर ही आंसर बनेगा। अब समझो, इधर आओ जरा, समझ में आया कि नहीं आया यार ये? इधर देखो अभी मैं क्या बता रहा हूं। तो इस केस में क्या घटाया जाए, ऐसा सवाल जब भी आएगा, है ना, what should be subtracted from this relation so that the result is divided by two x minus one. Clear? What should be subtracted, क्या घटाए, तो घटाया जाने वाला रिमाइंडर खुद ही जो होता है वही घटाया जाने वाला नंबर होता है। तो रिमाइंडर निकालना है फाइनली, है ना। तो अब रिमाइंडर निकालने का शॉर्ट तरीका आपको पता है कि नहीं पता है, बताइए। इस क्वेश्चन में रिमाइंडर निकालने के लिए क्या पूरा डिवाइड देना पड़ेगा? नहीं, हमें इतना पता चला रिमाइंडर ही आंसर है। इस क्वेश्चन में रिमाइंडर निकालने के लिए क्या पूरा डिवाइड देना पड़ेगा? नहीं। अरे वो मेथड काम करेगी ना, शॉर्टकट मेथड रिमाइंडर निकालने वाली। पहला स्टेप, भाजक को किसके बराबर रखो? जीरो, तो भाजक टू एक्स माइनस वन, तो बताइए एक्स का वैल्यू वन बाई टू आएगा कि नहीं आएगा? अब दूसरा स्टेप, एक्स का value one by two, second step भाज्य, भाज्य क्या है आपका, ये है कि नहीं है? तो इसमें जैसे ही x का वैल्यू वन बाई टू रखेंगे, बताइए भाज्य से बदल के शेषफल हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा? तो रख दूं क्या x का वैल्यू वन बाई टू इसमें रख देता हूं, है ना, फोर्टीन इंटू वन बाई टू का cube minus five into one by two का square plus nine into one by two minus one. Clear? ठीक है, fourteen into one by two का cube minus five into one by two का square plus nine into one by two minus one. Clear? तो बताइए फोर्टीन बाई एट हुआ क्या ये? फोर्टीन बाई एट, ये क्या हुआ? माइनस फाइव बाई फोर हुआ, प्लस नाइन बाई टू हुआ, माइनस वन। देखो इसको कैंसिल कर सकते हो तो सेवन बाई फोर आ जाएगा, नहीं तो seven by four minus five by four यानी कि टू बाई फोर यानी कि वन बाई टू हो जाएगा ये, और one by two plus nine by two five minus one answer will be four.
तो आंसर विल बी फोर। क्या घटाया जाए तो फोर। तो शेषफल निकालना है आपको इस सवाल में, तो ये शॉर्टकट मेथड भी इसमें अप्लाई होगी। क्यों अप्लाई होगी? क्योंकि भाजक को जीरो जब रख रहे हो तो भाजक की पावर एक ही है ना एक्स की। यदि क्वाड्रेटिक इक्वेशन होता एक्स की घात दो या तीन होती तो हम नहीं लगाते, फिर हमें पूरा करना पड़ता। इस डिफरेंस को समझो आप, मैंने वहीं पर बताया था आपको, है ना, कि शेषफल निकालने की शॉर्टकट मेथड का पूरा पहला वीडियो उसी पर था मेरा। और वो शॉर्टकट मेथड कब अप्लाई होती है? जब भाजक में डिवाइजर में एक्स का वैल्यू क्या होता है, वन, एक्स का वैल्यू टू होता तो नहीं लगता। क्लियर था, इसलिए हमने शॉर्टकट अप्रोच लगा दिया। अब आपको जाना है कि नहीं हमें तो रिमाइंडर, और आपको पता है ना क्या घटाया जाए उसमें आंसर कौन होगा, रिमाइंडर ही आंसर होगा। क्लियर? थोड़ा सा पेशेंस रखो, ठीक है, सारी चीजें आपको रटवा देने वाला हूं मैं, है ना। तो चलिए देखिए अभी, है ना, इसको यदि आप बेसिक से करते हो, देखो बेसिक से भी हो जाएगा ये, मतलब फोर्टीन एक्स क्यूब हमारा टारगेट है, तो किसका मल्टीप्लाई करें, टू एक्स में के फोर्टीन एक्स क्यूब आ जाए, सेवन एक्स स्क्वायर का दो सती चौदह, और एक्स क्यूब बनाना है तो x square into x x cube. तो चलिए fourteen x cube minus seven x square, तो माइनस प्लस ये कैंसिल, ये प्लस का two x square plus nine x minus one. Clear? चलो तो इधर पे लगा दे हम प्लस का एक्स, तो एक्स इंटू टू एक्स आएगा क्या, two x square minus x, है ना, two x square minus x, ठीक है। चलो अभी माइनस और ये प्लस, ठीक है, ये कैंसिल, दस एक्स माइनस वन, क्लियर, ठीक है। तो दस एक्स माइनस वन, अब टू एक्स में किसका मल्टीप्लाई करें, दस एक्स आ जाए, पांच का, पांच दूनी दस, दस एक्स माइनस पांच, चलो साइन अपोजिट कर लेते, माइनस और प्लस, क्लियर, ये कैंसिल, प्लस पांच माइनस एक प्लस चार, रिमाइंडर आ रहा है कि नहीं आ रहा है बताओ, आ रहा था चार आंसर। तो रिमाइंडर या तो ऐसे निकालो या फिर रिमाइंडर का शॉर्टकट अप्रोच है, समझ में आया। तो इस क्वेश्चन ने कितना सारा रिवीजन करवा दिया हमारा, समझ में आती है क्या बात आपको, क्लियर। अब इसमें हमने देखा क्या घटाया जाए, अब एक ऐसा भी सवाल आएगा क्या जोड़ा जाए, देखिए मैं आपको दिखाता हूं क्या घटाया जाए। एक ऐसा भी सवाल आएगा जिसमें हम क्या बात करेंगे, क्या जोड़ा जाए, है ना। घटाया जाए में एक और सवाल है, हाँ क्या घटाया जाए, देखो क्या घटाया जाए कि x माइनस थ्री से पूर्ण रूप से विभाजित हो जाए, और एक क्या जोड़ा जाए, है ना। तो इस क्लास को यहीं पर खत्म करते हैं, अगली वाली क्लास में हम वो चीज इनिशिएट करेंगे, ठीक है। So okay, thank you very much, thanks a lot. Videos को रिपीट कर करके देखें। एडवांस मैथ्स में यदि आपको पूरे नंबर लाने हैं, थोड़ा सा पेशेंस रखना पड़ेगा यार, है ना, टाइम टेकिंग चीज है। आप सोचो ये जो सरकारी नौकरी आपको मिलने वाली है पूरा पचास साल का जीवन सेट करेगी, आपकी पीढ़ियां सुधारेगी, तो जिसका रिवॉर्ड इतना बड़ा हो, पचास साल का जीवन सेट कर रही है आपका, पचास, अगला पचास साल की लाइफ आपका सेट होने वाला है। तो पचास साल की लाइफ यदि आप सेट करने वाले हो, क्लियर, ठीक है, तो उसके लिए इतनी तो मेहनत बनती है ना, वीडियो को रिपीटेशन में देखें, और रिपीटेशन में नहीं देखोगे तो चीजें दिमाग में रहेगी ही नहीं, तो कैसे ही होगा ना। आप समझो ना बात को, इस आर्ट को समझो। चलो okay, so all the very best, repeat कर करके देखें। थैंक यू, नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं। Thank you very much.